Good morning students. Today we are going to learn estimating the sum. Estimate each sum to the nearest tens. Last video में हमने देखा था कि कोई भी नंबर हमारे पास जो दिया होता है उसको हम कैसे राउंड ऑफ करते हैं according nearest tens, nearest hundred, nearest thousand. तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है आज का 57 प्लस 34, इसको एस्टिमेट करना है किसके अकॉर्डिंग, नियरेस्ट टेंस के अकॉर्डिंग। उसके बाद हमें इसे प्लस करना है। तो इसका फर्स्ट स्टेप क्या होगा हमारा, 57 estimated to the nearest 10। और 10 का रूल क्या होता है कि जब हम नियरेस्ट टेंस करना होता है तो हम उस नंबर के यूनिट के प्लेस को देखते हैं, ठीक है। तो यूनिट के प्लेस पे क्या लिखा है, 7। तो इसमें रूल नंबर सेकंड अप्लाई होगा कि अगर यूनिट की प्लेस पे 5 या मोर देन 5 होता है तो यूनिट की प्लेस को हम 0 से रिप्लेस करते हैं और टेंस की प्लेस में प्लस वन कर देते हैं या फिर प्लस टेन कर देते हैं। तो हमारा ये क्या हो जाएगा, अगर हम 5 प्लस वन यहाँ करते हैं तो ये बनेगा हमारा 6। सेकेंड स्टेप होगा इसका 34 estimated to the nearest 10। अब वंस की प्लेस पे यहाँ पे क्या आ रहा है, 4, जो लेस देन 5 है, मीन्स हम यूनिट की प्लेस को 0 से रिप्लेस करेंगे बट टेंस की प्लेस पे कोई भी चेंज हमारा नहीं आएगा। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, the required estimation, the required estimation. तो 60 प्लस 30 और 60 प्लस 30, 0 को 0 से प्लस किया कितना आ गया 0 और 6 प्लस 3 9, तो आपका आंसर कितना आ जाता है इसमें 90। नाउ सेकेंड क्वेश्चन देख लेते हैं, 43 प्लस 78, इसे भी पहले हम राउंड ऑफ नियरेस्ट टेंस करेंगे, उसके बाद हम इसे प्लस करते हैं। तो 43 estimated to the nearest 10। Okay, 43 को जब हम एस्टिमेट करते हैं तो यूनिट की प्लेस पे क्या है, थ्री, थ्री है, मीन्स लेस देन 5 है, तो हम पहले यूनिट की प्लेस को 0 से रिप्लेस करते हैं, लेकिन ये 5 से कम है इसीलिए टेंस की प्लेस पे कोई भी चेंज नहीं होगा, तो इसे हम एज इट इज 4 लिख देते हैं। सेकेंड स्टेप क्या होगा, 78 estimated to the nearest ten. तो 78 में भी यूनिट की प्लेस पे क्या है, 8 है। मीन्स आपको टेंस की प्लेस में क्या करना पड़ेगा, प्लस वन करो या प्लस टेन करो, लेकिन यूनिट की प्लेस को सबसे पहले हम जीरो से रिप्लेस करते हैं और टेंस की प्लेस में प्लस वन की, तो सेवन प्लस एट कितना, वन कितना हो गया आपका 8। नेक्स्ट स्टेप आपका क्या जाता है, the required estimation equal to 40 plus 80, 0 plus 0 0, 4 plus 8 12। तो आपका आंसर कितना आ जाता है, 120। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 95 प्लस 58, सेम स्टेप आपको इसमें भी करना है। 95 estimated to the nearest 10। तो 95 में यूनिट की प्लेस पे क्या दिया है, 5। तो सेकंड रूल क्या कहता है, 5 या 5 से ज़्यादा होने पे आप यूनिट की प्लेस के पे जो डिजिट है उसे हम जीरो से रिप्लेस करते हैं और टेंस की प्लेस वाले डिजिट में हम प्लस टेन करते हैं या 1 करते हैं। तो आप 1 प्लस करो यहाँ पे, तो ये क्या बन जाता है आपका 10। तो आपका यहाँ पे क्या हो गया, 95 का एस्टिमेटेड कितना हो गया आपका 100। सेकेंड स्टेप क्या होगा, 58 estimated to the nearest 10। Same यहाँ पे भी यूनिट की प्लेस पे आपका क्या दिया है, मोर देन 5 दिया है। इसका मतलब है कि आपको टेंस की प्लेस में प्लस वन करना है और यूनिट की प्लेस की डिजिट को जीरो से रिप्लेस करना है। तो 8 को हमने रिप्लेस किया और 5 में 1 प्लस किया तो कितना हो गया हमारा वो 6, मतलब 58 का एस्टिमेटेड वैल्यू कितना आ गया आपका 60। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होता है, the required estimation equal to 100 plus 60 equal to 160। Okay, अब नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं जो है हमारा 356 प्लस 275। इसे भी आपको राउंड ऑफ नियरेस्ट 10 ही करना है। तो फर्स्ट स्टेप क्या होगा हमारा, 356 estimated to the Estimated to the nearest ten. फिर नियरेस्ट टेन करना है तो हमने कौन सा प्लेस देखा? यूनिट की प्लेस को देखा। यूनिट की प्लेस पे क्या मिला हमें? सिक्स मिला, मोर देन फाइव है तो मीन्स हमें टेंस की प्लेस पे प्लस वन करना है और यूनिट की प्लेस को हमको जीरो से रिप्लेस करना, मतलब सिक्स की जगह पे हमने क्या लिखा? जीरो। फाइव में प्लस वन किए तो क्या बना हमारा? सिक्स बना और नेक्स्ट डिजिट हमें सेम लिख देना है। सेकेंड स्टेप क्या होगा इसका? Two hundred seventy five estimated to the nearest ten. तो यूनिट की प्लेस पे क्या है यहाँ पे? फाइव। यहाँ पे भी आपका सेकंड रूल ही अप्लाई होता है। फाइव या मोर देन फाइव होने पे टेंस की प्लेस पे आपको प्लस वन करना है और यूनिट की प्लेस को जो ये आपका फाइव है इसको जीरो से रिप्लेस करना है। तो पहले हम इसे जीरो से रिप्लेस करते हैं। देन सेकंड स्टेप कि टेंस की प्लेस में हमको प्लस वन करना है, मीन्स आपको सेवन में प्लस वन करना है तो कितना हो गया ये एट। तो सेवन की प्लेस में हमने क्या लिखा? एट और नेक्स्ट डिजिट आपको सेम लिख देना है। Next step, the required estimation equal to three hundred sixty plus two hundred eighty. अब आप इसे प्लस करो, जीरो प्लस जीरो कितना हो गया? Zero. Six plus eight fourteen, carry कितना आया आपके पास? वन आ रहा है। Three plus two five, five plus one six, तो आपका आंसर कितना आ गया? Six hundred forty. Now second next question हम देखते हैं। Four hundred sixty three plus one hundred eighty two. Four hundred sixty three estimated to the nearest ten. तो यहाँ पे आपका यूनिट की प्लेस पे क्या है देखो थ्री दिया हुआ है, मतलब कि आपको टेंस की प्लेस में कुछ भी ऐड करने की जरूरत नहीं है, लेकिन यूनिट की प्लेस को आपको जीरो से रिप्लेस करना होगा। तो मीन्स हम थ्री की प्लेस पे क्या लिखेंगे यहाँ पे जीरो, और टेंस की प्लेस में कोई भी चेंज नहीं होगा। तो फोर हंड्रेड सिक्सटी थ्री का एस्टिमेटेड वैल्यू कितना आ जाएगा? Four hundred sixty. Second step, one hundred eighty two estimated to the nearest ten. तो इसमें भी आपको यूनिट के प्लेस पे क्या मिल रहा है? टू मिल रहा है, मतलब टू को आपको जीरो से रिप्लेस करना है, बट टेंस की प्लेस में आपको कुछ भी ऐड नहीं करना है क्योंकि ये लेस देन फाइव है। तो वन हंड्रेड एटी टू का एस्टिमेटेड वैल्यू कितना आ जाता है आपका? One hundred eighty. Now next step क्या हो जाएगा? The required Estimation equal to 460 plus 180। अब आप इसको प्लस कर लो, जीरो प्लस जीरो कितना हो जाएगा आपका जीरो, सिक्स प्लस एट कितना हो जाएगा फोर्टीन, कैरी कितना आया आपके पास वन, और फोर प्लस वन फाइव, और फाइव प्लस वन सिक्स। तो इसका भी आंसर आपका कितना आता है 640। Now next question, 236 plus 689। लेकिन इसमें करना क्या आपको, estimate each sum to nearest 100। इससे पहले वाले क्वेश्चन में हम लोग नियरेस्ट टेंस कर रहे थे, एस्टिमेशन हमारा टेंस के अकॉर्डिंग चल रहा था और उसके बाद हम सम कर रहे थे। लेकिन इस क्वेश्चन में आपको क्या करना है, नियरेस्ट 100 करना है और उसके बाद आपको प्लस करना है। लेकिन जब हम राउंड ऑफ 100 करते हैं तो उसके लिए हम टेंस की प्लेस को देखते हैं। रूल्स तो हमारा वही चलता है कि 0 से 4 होता है अगर, तो आपको, अ, टेंस की प्लेस और वंस की प्लेस को 0 से रिप्लेस करना है, बट 100 की प्लेस में कोई चेंज नहीं करना है। लेकिन अगर फाइव से फाइव सिक्स सेवन एट नाइन में से कोई भी डिजिट अगर आपका टेंस की प्लेस पे होता है तो आपको टेंस और वंस की प्लेस को 0 से रिप्लेस तो करना ही है, प्लस आपको 100 की प्लेस में भी प्लस 1 करना होता है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। 236 estimated to the nearest 100। अब इसको जब हम करेंगे तो देखिए 100 है तो बैक पे हम क्या गए तो हमको मिला टेंस की प्लेस। टेंस की प्लेस पे क्या है, थ्री, थ्री है, मतलब इसमें हमारा फर्स्ट रूल लगता है कि 0 से 4 होने पे 100 की प्लेस में कोई चेंज नहीं होता और टेंस और वंस की प्लेस को हम 0 से रिप्लेस कर देते हैं। तो सबसे पहले हम टेंस और वंस की प्लेस को रिप्लेस करते हैं 0 से, मतलब 3 की जगह पे भी हमें 0 लिखना है और 6 की प्लेस पे भी हमें 0 लिखना है। क्योंकि यहाँ पे 3 है इसलिए 2 में कोई चेंज नहीं होगा। तो 236 का एस्टिमेटेड वैल्यू कितना आ गया हमारा 300। सेकेंड स्टेप 689 estimated to the nearest 100। अब यहाँ पे 100 के लिए हमने टेंस की प्लेस को देखा, टेंस की प्लेस पे क्या मिल रहा है हमें 5 6 7 8 9, इन्हीं में से एक डिजिट हमें मिल गया। अब इसका मतलब ये है कि हमें 100 की प्लेस में तो प्लस वन करना ही पड़ेगा और साथ में टेंस और वंस की प्लेस को 0 से रिप्लेस करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम टेंस और वंस की प्लेस को 0 से रिप्लेस करते हैं। तो 8 की प्लेस पे हम 0 लिखते हैं और नाइन्थ की प्लेस पे भी हम 0 लिखते हैं और 6 की प्लेस पे हम 6 प्लस 1 करते हैं, कितना आ गया हमारा 7। Now next step हमारा क्या होगा, the required estimation.
Two hundred plus seven hundred, zero plus zero zero, zero plus zero zero, two plus seven कितना आ गया आपका? नाइन। तो इसका आंसर कितना आ गया आपका? Nine hundred. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Four hundred fifty eight plus three hundred twenty four, इसे भी हमको एस्टिमेट करना है नियरेस्ट हंड्रेड के अकॉर्डिंग। और हंड्रेड के लिए हम कौन सी प्लेस को देखते हैं? टेंस की प्लेस को देखते हैं। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। Four hundred fifty eight estimated to the nearest hundred. Okay, hundred के लिए हमने कौन सी प्लेस को देखा? टेंस की प्लेस पे देखा। टेंस की प्लेस पे क्या लिखा है यहाँ पे? फाइव लिखा है। मीन्स आपको हंड्रेड की प्लेस में प्लस वन करना पड़ेगा और टेंस और वंस की प्लेस को जीरो से रिप्लेस करना है। तो सबसे पहले हम फाइव और एट की प्लेस पे जीरो लिखते हैं और हंड्रेड की प्लेस में प्लस वन करते हैं। तो फोर प्लस वन कितना हो गया? फाइव। तो फोर हंड्रेड फिफ्टी एट का एस्टिमेटेड वैल्यू कितना आ गया आपका? Five hundred. Second step, three hundred twenty four estimated to the nearest hundred. यहाँ पे आपको टेंस की प्लेस पे क्या मिल रहा है? टू। मीन्स आपको टेंस और वंस की प्लेस को जीरो से रिप्लेस करना है, लेकिन हंड्रेड की प्लेस में आपको कुछ भी प्लस या कोई भी चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो टू और फोर की प्लेस पे पहले हम इसको जीरो से रिप्लेस पहले कर लेते हैं, टू को जीरो से और फोर को भी, फोर की प्लेस पे भी जीरो लिख लेते हैं। अब थ्री की प्लेस में कोई चेंज नहीं होगा, तो थ्री को आपको एज it is लिखना है। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होगा? The required estimation equal to five hundred plus three hundred. Zero को जीरो से प्लस किए तो जीरो, जीरो को जीरो से प्लस किए जीरो, फाइव प्लस थ्री कितना हो गया आपका? Eight. Okay, next question, three thousand two hundred eighty plus four thousand three hundred ninety five. तो पहले आपका, आपको इसे एस्टिमेट करना पड़ेगा हंड्रेड के अकॉर्डिंग, फिर इसे प्लस करना पड़ेगा। तो स्टेप फर्स्ट में क्या लिखेंगे? Three thousand two hundred eighty estimated to the nearest hundred.
अब 3280 को जब आप राउंड ऑफ 100 करोगे तो टेंस की प्लेस पे आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पे 8 मिल रहा है, मतलब आपको 100 की प्लेस में क्या करना पड़ेगा, प्लस वन करना होगा और टेंस और वंस की प्लेस को जीरो से रिप्लेस करना होगा। तो पहले हम टेंस और वंस की प्लेस पे जीरो जीरो लिख लेते हैं। टू प्लस वन कितना हो गया, थ्री, और पहले से आपके पास थाउजेंड की प्लेस पे क्या दिया हुआ है, थ्री दिया हुआ है। Next 4395 estimated to the nearest 100। यहाँ पे आपके टेंस की प्लेस पे क्या दिया है, 9 दिया है, मतलब 100 की प्लेस में यहाँ पे भी आपको क्या करना पड़ेगा, प्लस वन करना होगा और टेंस और वंस की प्लेस पे क्या लिखना होगा आपको, जीरो। थ्री प्लस वन कितना हो गया, फोर, और इस तरह से आपका 4395 का एस्टिमेटेड वैल्यू क्या आ गया, 4400। Next step, the required estimation equal to 3300 plus 4400 equal to 7700. Okay, okay, next question क्या है हमारे पास, 10,083 प्लस 29,380। इसको भी आपको राउंड ऑफ नियरेस्ट 100 करना है। तो स्टार्ट करते हैं इसको सॉल्व करना। 10,083 estimated to the nearest 100 कितना हो जाएगा आपका, इसका, इसका एस्टिमेशन कितना हो जाएगा आपका, 100 के लिए आपको क्या करना है, पहले देखिए यहाँ पे आपको टेंस की प्लेस को देखना है। टेंस की प्लेस पे 8 है, मतलब आपको 100 की प्लेस पे क्या करना है, प्लस वन करना है और टेंस और वंस की प्लेस को 0 से रिप्लेस करना है। तो आपके पास क्या आ गया अब, 10,100। सेकेंड स्टेप क्या होगा इसका, 29,380 estimated to the nearest 100। यहाँ पे आपका टेंस की प्लेस पे 8 है, मतलब 100 की प्लेस में आपको प्लस वन करना है और इन दो डिजिट के प्लेस पे आपको जीरो जीरो लिखना है। तो नंबर क्या मिला आपके पास, 29,400। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा आपका, the required estimation Equal to ten thousand one hundred plus twenty nine thousand four hundred. अब आप इसे प्लस कर लो, zero plus zero zero, zero plus zero zero, one plus four five, nine plus zero nine, two plus one three. तो आपका आंसर कितना आ जाता है इसका? Thirty nine thousand five hundred. Now next question हमारा क्या होगा? Estimate each sum of the nearest thousand. अभी आपने हंड्रेड पढ़ा, अब आपको किसमें करना है एस्टिमेशन? इसका थाउजेंड के अकॉर्डिंग करना है। क्वेश्चन क्या है हमारे पास है? Thirty two thousand eight hundred thirty six plus sixteen thousand four hundred sixty six. तो पहले हम इसे एस्टिमेट कर लेते हैं। Thirty two thousand eight hundred thirty six estimated to the nearest thousand. अब थाउजेंड के अकॉर्डिंग आपको एस्टिमेशन करना है, इसके लिए हम कौन सा प्लेस देखते हैं? बैक, जस्ट बैक में जाएंगे। कौन सी प्लेस देखेंगे? हंड्रेड की प्लेस को देखते हैं। हंड्रेड की प्लेस पे क्या है? एट है, मतलब फाइव या फाइव से ज़्यादा है, इसलिए हम थाउजेंड की प्लेस में क्या कर देते हैं? प्लस वन, और हंड्रेड, टेंस और वंस, इन तीनों की प्लेस को हम जीरो से क्या कर देते हैं? रिप्लेस कर देते हैं। तो हमारा एस्टिमेटेड वैल्यू कितना आ जाएगा? Three three zero zero zero, thirty three thousand. Second step, sixteen thousand four hundred sixty six estimated to the nearest thousand. Thousand के लिए हमने हंड्रेड की प्लेस पे देखा, हंड्रेड की प्लेस पे क्या दिया है? फोर, मतलब लेस देन फाइव है, मतलब हमें थाउजेंड की प्लेस में कोई चेंज नहीं करना है और हंड्रेड टेंस वंस की प्लेस को हमें जीरो से रिप्लेस करना है। तो हमारा वैल्यू कितना आ जाएगा? Sixteen thousand. नेक्स्ट स्टेप क्या होगा हमारा? The required estimation thirty three thousand plus sixteen thousand. अब इसे प्लस करते हैं, zero zero zero, six plus three nine और थ्री प्लस वन फोर। तो हमारा आंसर कितना आ गया? Forty nine thousand. Next question देखते हैं।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, there are 54 balls in box A and 73 balls in box B. Estimate the total number of balls in both boxes taken together. Okay, मतलब बॉक्स ए में आपके पास 54 बॉल्स हैं और बॉक्स बी में आपके पास 73 बॉल्स हैं। आपको एस्टिमेट करके बताना है कि दोनों बॉक्स में कितने बॉल हैं। जैसे एग्जांपल के लिए आपके पास ये बॉक्स ए हो गया, ये बॉक्स आपका बी हो गया। बॉक्स ए में आपने कितने बॉल्स रख दिए? 54। बॉक्स बी में कितना रखा आपने? 73। तो अब आपको पूछा जा रहा है कि दोनों बॉक्स में मिला के कितने बॉल रखे गए, मतलब आपको 54 को भी उस बॉक्स में देखना है और 73 को भी, दोनों को जब मिला के लिखना है तो मतलब आप क्या करोगे वहां पे उसको प्लस करोगे, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसको estimate the total number of the ball nearest आपको क्या करना होगा, इसमें टेंस करना होगा। स्टार्ट करते हैं इसका solution. Number of balls in box A. Box A में कितने बॉल हैं आपके पास? 54। ओके, सेकेंड स्टेप क्या होगा? Number of balls in box B equal to 73। अब आपको इसको एस्टिमेट भी करना है, तो अब इसके बाद क्या लिखोगे? Estimated number of ball, estimated number of ball in box A. हम यहाँ पे एस्टिमेट राउंड अप टेंस इसलिए करेंगे क्योंकि हमारे पास यहाँ पे टू डिजिट का ही नंबर दिया गया, वंस और टेंस, और मैक्सिमम राउंड अप इसमें आप टेंस का ही कर सकते हो। अगर मान लो आपके पास 154 होता या फिर 273 ऐसा कोई नंबर होता तो आप इसमें एस्टिमेटेड राउंड अप 100 भी कर सकते थे, बट हमारे पास यहाँ पे टू डिजिट का नंबर दिया है, इसीलिए हम यहाँ पे राउंड अप इसका नियरेस्ट टेंस करेंगे। तो 54 को आपको राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट टेंस के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे वंस की प्लेस पे 4 है, मतलब टेंस की प्लेस पे कोई चेंज नहीं आएगा, तो इसका राउंड ऑफ वैल्यू कितना आ जाएगा? 50। Estimated number of ball in box A equal to 50। Second step, estimated number of balls in box B. यहाँ पे आपका 73 दिया है, मतलब यूनिट की प्लेस पे क्या दिया है? थ्री, मतलब टेंस की प्लेस पे कोई चेंज नहीं होगा, टेंस की प्लेस पे जो डिजिट है आप उसे सेम लिखोगे और वंस की प्लेस को आप जीरो से रिप्लेस करोगे। तो 73 का एस्टिमेटेड वैल्यू कितना आ गया आपका? 70। यहाँ पे आपने एक्चुअल जो बॉल दिया था आपने वो लिखा था कि बॉक्स ए में 54 था, लेकिन इसका एस्टिमेटेड वैल्यू कितना आ गया? 50, और बॉक्स बी में हमारे पास 73 था, उसका एस्टिमेटेड वैल्यू कितना आ गया? 70। अब उसके बाद लास्ट आपका स्टेटमेंट क्या होगा? Total estimated number of balls in both the boxes, दोनों बॉक्सेस में कितने बॉल हो गए, ठीक है। तो इसके लिए आप 50 प्लस 70 इक्वल टू, आप इसे प्लस करोगे तो कितना आ जाएगा? 120। ओके।